तन लग रही है सोने दो क्या है सोने दो ने आर्श शुकून से मुझे भी दो ठाट लग रही है क्या यार सोने नहीं दो भी दो छोड़ो वो क्या कर रहे हो मीद का सत्या नाश हो गया सपनों की ऐसी कि दैसी हो गई वह जब रजाई एक और सोने वाले दो हो तो एंच्यस तो करना पड़ेगा वरना फिर वही हाल होगा जो करन और साक्षी का हुआ उनकी सुहाग रात में जब शावी बिन मर्दी की हो तो सुहाग रात में रोमैंस कहा बरसेगा करन साक्षी से नाराज और साक्षी करन से खफाखफा है अराजगी थोड़ी सी है पर साक्षी से नहीं है विकास अफ सिच्वेशन साक्षी को कैसे चुटकारा पाया जाए तो वो सब पहनेंगे अगर यह चुटकारा पाना चाहते है तो मैं अपनी पूरी जीजान लगाँगे इस चाली को सक्थेस्कुल बनाने में और इनका दिल जीतने है वैसे आपको बता दे साक्षी और करन की सुहाग रात की शुरुआत सम्मे पासलों के साथ हुई थी साक्षी ने जहां बैट पर कबजा जमाया था वहीं करन बाबू बहुत दून सोपे पर पड़े थे वो तो भला हो सर्दी का जो दोनों को कुछ तो नसीख ले आई और पास आए भी तो इतने पास आए कि दोनों की हासी चूट पड़ी वैसे इस हासी से पहले करन बाबू आसु भाहा रहे थे शादी से पहले उनका एक बॉइफरेंट था जिसके साथ सागशी भाग जाना चाहती थी तुम्हें ये सच मुझे शादी से पहले बदाना चीज है सच है फर लड़की की तरह मेरे भी कुछ सपने थे कुछ अर्मान थी सुच था पाइश से प्यार करने माने मुझे ले जाओंगा ये करूंगा वो करूंगा तुम्हें मेरी सिंदगी के साथ खेलने का किसने दिया किसने दिया मैं बस अपना अतीत इनके साथ इनके सामने खोल देती हूँ मैं बोल देती हूँ कि मेरा एक बॉइफरंट था जिसके साथ मैं भागने वाली थी तो ये I don't think इनको इतना एफेक्ट वा इतना ये ओवराक्टिंग कर रहे हैं बिसिकली फिलार में ड्रामा कर रहा हूँ कि इम मुझे सच्चा ही बताती हैं तो मैं इनको वापिस आके बोलता हूँ कि पहले मैं कोशिश करता हूँ कि मॉम को सच्चा ही बता हूँ और मॉम मेरे फेवर करें और किस तरह शादी ब्रेक हो जाए बढ़ वहाँ पर भाजी पलट जाती है क्योंकि मॉम को पहले से पता है कि इसका बॉइफ्रेंट था ब्ला ब्ला अब मैं क्या ड्रामा करने वाला वह देखने लाएगो तो आप देखिए करन बाबू इसमें इतने आंसु बहाने की क्या बात है आपका पास भी तो बहुत क्रीन वाला नहीं है आपकी पुरानी गल्टन भी तो आई थी आपकी शादी में ठुमके लगाने तब साक्षी ने भी तो एज़ेस्ट किया था ना अब बारी आपकी कुछ करके हैं इंट्रेस्टिंग साय मेरा पास बहुत इंट्रेस्टिंग है और देखने मज़ा आएगा और मैंने बुलाया था इनको जलाने के लिए बटी कुछ उल्टाई हो गया सब गेम और यह वहां पर भी आगे निकल गई उससी जीद गई सूनी 쿠lli के इस नए शो में हो चुकी ए मिया बीबी के सानोके रिष्टे की शुरूआत। हालक की शुरूआत में तो काफी पास ले लेकिन कैसे मिशेंगी यह फासुआ और कैसे मिलेगी मिया बीबी के इस रिष्टे को एक नई पहचा इही है शो के आगे की कहानी। झाल झाल